स्वागत है आप सभी का ऑडियो book summary में, जहां पर आप देख सकते हैं कंप्लीट बुक समरीज। आज का यह वीडियो डॉक्टर वॉलेस वॉटल्स की किताब the science of getting rich पर आधारित है। डॉक्टर वॉटल्स ने यह किताब 16 चैप्टर्स में लिखी है, जिसमें उन्होंने बताया है कि जिस तरह दुनिया में होने वाली हर चीज के पीछे एक साइंस होती है, उसी तरह अमीर बनने के पीछे भी एक साइंस होती है। इस वीडियो में हम उसी साइंस के बारे में जानेंगे और सीखेंगे कि अमीर लोग किस तरह की सोच रखते हैं जिससे वह अमीर होते हैं और अपनी दौलत को बढ़ाते रहते हैं। वह ऐसा कौन सा काम करते हैं जो उन्हें अमीर बनाता है। मैं एक एक करके आपको सभी चैप्टर्स के बारे में डिटेल में बताऊंगी। इस वीडियो के अंत में मैं बताए गए चैप्टर्स के सभी इम्पोर्टेंट बातों को शॉर्ट में दोबारा दोहरा दूंगी ताकि इस वीडियो में बताई गई बातें आपको आसानी से याद रहे। तो इस वीडियो को अंत देखना मत भूलिएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं पहले चैप्टर से, the right to be rich, अमीर बनने का अधिकार। दोस्तों, लोग गरीबी के बारे में चाहे जो कहे, पर रियलिटी यही है कि अमीर बने बिना कोई भी सफल और सुखी जीवन नहीं जी सकता। जब तक हमारे पास पर्याप्त धन न हो तब तक हम अपनी मैक्सिमम एबिलिटी तक कभी नहीं पहुंच सकते और खुश नहीं रह सकते। अपने शरीर, मन और आत्मा की देखभाल के लिए और अपने टैलेंट तथा स्किल के विकास के लिए हमें कई चीज़ों की ज़रूरत होती है और हम ऐसा तब तक नहीं कर सकते जब तक कि हमारे पास उन्हें खरीदने के लिए पैसे न हो। अगर कोई सोचता है कि उसे अमीर बनना है तो इसमें कोई गलत बात नहीं है। यह बिल्कुल सही है कि आप अमीर बनने के साइंस पर पूरा पूरा ध्यान दें, क्योंकि यही तो सबसे बेसिक नॉलेज है। आप ईश्वर और मानवता की जो सबसे बड़ी मदद कर सकते हैं वह है ज्यादा से ज्यादा उन्नति करना और खुद को अमीर बनाना। Chapter number two, there is a science of getting rich. अमीर बनने का एक साइंस होती है। ज्यादातर लोग ऐसा सोचते हैं कि लोग इसलिए अमीर होते हैं क्योंकि उनका जन्म किसी अमीर घर में हुआ है या उनके आसपास का माहौल अमीरी वाला है या ऐसे लोग बहुत टैलेंटेड होते हैं, लेकिन ये सभी बातें गलत हैं। अमीर बनने का साइंस इस नेचुरल लॉ पर आधारित है कि समान कारणों के हमेशा समान रिजल्ट मिलते हैं, इसलिए जो भी अमीरी लाने वाले कारण पैदा करना सीख लेता है वह अपने आप अमीर बन जाता है। अमीर बनने का एनवायरनमेंट से कोई संबंध नहीं है। हर जगह हमें अमीर और गरीब लोग एक ही जगह आसपास रहते हुए और अक्सर एक ही जैसे काम करते हुए दिखाई देते हैं। आपका अमीर बनना इस बात पर भी निर्भर नहीं करता कि आप कौन सा बिजनेस कर रहे हैं। लोग हर बिजनेस और हर प्रोफेशन में अमीर बनते हैं। अमीर बनना एक निश्चित तरीके से काम करने का परिणाम है।
आप कितने ही गरीब क्यों न हो, अगर आप इस साइंस के अनुसार काम करने लगते हैं तो आप अमीर बनने लगेंगे और धन एकत्रित करने लगेंगे। अमीर बनने की साइंस मुश्किल नहीं है, जाहिर है सोचने समझने की थोड़ी एबिलिटी तो ज़रूरी है, लेकिन जिसमें यह सब सुनने और समझने लायक दिमाग है वह अवश्य अमीर बन सकता है। Chapter number 3. Is opportunity monopolized? अवसर पर एकाधिकार नहीं किया जा सकता। ज्यादातर लोगों के दिमाग में यह गलत कंसेप्ट होता है कि दुनिया में सीमित साधन और धन है, इसलिए कुछ लोग ही अमीर बन सकते हैं, लेकिन कोई भी इंसान इस कारण से गरीब नहीं रहता कि धन की सप्लाई लिमिटेड है। सभी के लिए जरूरत से बहुत अधिक धन अवेलेबल है। कोई Chapter number 4. The first principle in the science of getting rich, अमीर बनने का पहला नियम। अमीर बनने का पहला नियम वह है जहां से हर चीज की रचना की शुरुआत होती है, जहां से क्रिएटिव प्रोसेस की शुरुआत होती है, यानी कि आपकी सोच। राइटर ने कहा है कि इंसान ही किसी भी सोच का सेंटर पॉइंट है, क्योंकि इंसान ही ऐसा जीव है जिसमें सोचने की एबिलिटी है। इंसान तब तक कोई भी चीज़ नहीं बना सकता जब तक वह उसके बारे में सोचता नहीं है। आप जो भी गोल या रिजल्ट हासिल करना चाहते हैं उसे अपने दिमाग में रखें। बार बार अपने गोल के बारे में सोचने से वह आपके सबकॉन्शियस माइंड में समा जाएगा। राइटर कहते हैं कि सही विचार सोचना ही इंसान के लिए सबसे मुश्किल काम है। अक्सर लोग अपनी मौजूदा परिस्थितियों और परिणामों को देखकर अपने मन में गलत विचार बिठा लेते हैं और उन्हीं विचारों पर केंद्रित करते रहते हैं। आप अपने मन में केवल उन्हीं चीज़ों के बारे में सोचें जो आप अपने जीवन में हासिल करना चाहते हैं। आप जो भी परिणाम देखना चाहते हैं केवल उन्हीं के बारे में सोचें। इसका मतलब है कि अगर आप महीने में एक लाख रुपए कमाना चाहते हैं, लेकिन इस समय आप केवल दस हजार रुपए कमा रहे हैं, तो आपको एक लाख रुपए के बारे में ही सोचना होगा। कोई भी इंसान अपने मन की शक्ति का पूरा इस्तेमाल करके अपने विचारों और परिणामों को बदल सकता है। Chapter number 5. Increasing life, निरंतर विस्तृत होता जीवन। आप अपने इस तरह की सोच को छोड़ दें कि आपके दुखी या गरीब रहने में भगवान की कोई इच्छा है। आपका गरीब होना बस आपकी सोच का नतीजा है। राइटर के अनुसार भगवान चाहते हैं कि आप अमीर बने और हमेशा खुश रहे ताकि वह आपके द्वारा अपने आप को व्यक्त कर सकें और मानवता की मदद कर सके। यूनिवर्स चाहता है कि आपके पास वह हर चीज आए जिसे आप पाना चाहते हैं। आपको सिर्फ खुशी नहीं बल्कि अच्छे जीवन की इच्छा रखनी होगी, लेकिन याद रखें, निश्चित तरीके से अमीर बनने के लिए है।
आपको पूरी तरह से कॉम्पिटिटिव सोच से बाहर निकलना होगा। आपको एक कॉम्पिटिटर की जगह एक क्रिएटर बनना होगा। आप वह चीज़ नहीं छू रहे हैं जो किसी दूसरे के पास है। आपको किसी से कुछ भी लेने की ज़रूरत नहीं है। आपको मोल भाव करने की ज़रूरत नहीं है। आपको धोखा देने या फ़ायदा उठाने की ज़रूरत नहीं है। इसके बजाय आप तो अपनी मनचाही चीज़ों को ब्रह्मांड से पाना चाहते हैं और वहाँ पर सप्लाई अनलिमिटेड है। आपको कभी भी यह नहीं सोचना चाहिए कि आपके आगे बढ़ने की कोई सीमा है। Chapter number six, how riches come to you. दौलत आपके पास कैसे आती है? आप किसी इंसान को उससे ज़्यादा पैसे नहीं दे सकते जितने आप उससे लेते हैं, लेकिन जब आप बिजनेस या नौकरी करते हैं तो आपको उन्हें अपने प्रोडक्ट या सर्विस की कीमत से थोड़ा ज़्यादा देना चाहिए। मान लीजिए कि आप एक ऐसी कंपनी में काम कर रहे हैं जो आपको हर महीने पचास हजार रुपये सैलरी देती है, तो आपको हर महीने पचास हजार रुपये से ज़्यादा काम करके कंपनी को देना चाहिए। आपकी कंपनी वेतन के रूप में आप पर हर महीने इन्वेस्ट करती है और वह अपने इन्वेस्टमेंट पर उससे अधिक रिटर्न कमाना चाहती है। जब आप अपने वेतन से अधिक कीमत का काम करके अपनी कंपनी को देते हैं तो पैसा आपकी तरफ अपने आप खींचा चला आता है। अगर आप ज़्यादा पैसे कमाना चाहते हैं तो आपको अपने बारे में सोचना छोड़कर यह सोचना होगा कि कौन सा काम दूसरों के लिए ज़्यादा मायने रखता है। इसका सबसे अच्छा तरीका यह है कि आप अपने बॉस की या अपनी कंपनी की समस्याओं को समझें और उनका हल ढूंढने की कोशिश करें। दूसरों की समस्याओं का निवारण करना अपने काम की वैल्यू बढ़ाने का सबसे अच्छा तरीका है। लोगों की सबसे बड़ी समस्या का समाधान करना ही बिजनेस करने और पैसा कमाने का सबसे अच्छा तरीका है। Chapter number seven, gratitude. Doctor Wattles ने कहा है कि कृतज्ञता यानी ग्रैटिट्यूड एक एटीट्यूड है। ग्रैटिट्यूड के अभाव से क्रिएटिव प्रोसेस में रुकावट आती है और वह धीमी हो जाती है। जब आप आम लोगों पर, गरीब लोगों पर और मतलबी लोगों पर ध्यान देते हैं तो आप उन्हें अपनी जीवन में आकर्षित करते हैं। जब आप ऐसे लोगों के बारे में रोज सोचते हैं तो ऐसे लोग रोज आपसे कहीं ना कहीं मिलते हैं। जब आप अपने मन में ग्रैटिट्यूड महसूस करते हैं तो आप अपने जीवन में अच्छी चीज़ों पर केंद्रित होते हैं। जब आप अच्छी चीज़ों पर केंद्रित होते हैं तो।
Chapter number eight, thinking in the certain way, विशेष तरीके से सोचना। हमारे अंदर की क्रिएटिव एनर्जी हमारे जीवन में उन चीज़ों को अट्रैक्ट करती है जिन पर हम ध्यान केंद्रित करते हैं। एक बार आप इस सच्चाई को समझ ले तो आप अपने जीवन में छोटी छोटी बातों की चिंता करना छोड़ देंगे। हर वह पल जो आप शक करने, चिंता करने और डरने में बिताते हैं, वह आपके अंदर की आकर्षण शक्ति को कम कर देता है और आपकी मनचाही चीज़ों को आपसे दूर ले जाता है। हर वह इंसान जिन्होंने अपनी जिंदगी में सफलता हासिल की है, वे एक खास तरीके से सोचते हैं। वे अपने मन में शक और डर के विचार नहीं रखते और हमेशा अपनी जीवन में अच्छी परिस्थितियों और परिणामों की उम्मीद करते हैं। अपने मन में शक और डर के विचार रखने से आप कभी भी जीवन में सफल नहीं हो सकते, इसलिए डर और शक के विचार अपने मन से निकाल दीजिए। अपने सबकॉन्शियस माइंड के विचारों को बदलने के लिए और एक नए तरीके से सोचना शुरू करने के लिए सबसे अच्छा तरीका है तीस दिन तक लगातार विजुअलाइजेशन की प्रोसेस का इस्तेमाल करना। आपको रोज़ पाँच मिनट का समय निकालकर अपने मनचाही लाइफ को अपने मन में विजुअलाइज करना होगा। हर रोज़ विजुअलाइज करने से यह प्रोसेस बहुत पावरफुल बन जाती है और आपको आपकी मनचाही जिंदगी तक ले जाती है। अगर आप भी अपने विश्वास की शक्ति को बढ़ाना चाहते हैं और एक सकारात्मक जीवन जीना चाहते हैं, धन कमाना चाहते हैं और सफलता पाना चाहते हैं, तो हमने अपनी वेबसाइट brainbook.in पर पॉजिटिव एफर्मेशंस और लॉ ऑफ अट्रैक्शन के कुछ ऑडियो बनाए हैं। आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पर जाकर या ऊपर आई बटन पर क्लिक करके इन ऑडियोज को डाउनलोड कर सकते हैं। Chapter number nine, how to use the will, इच्छा शक्ति का इस्तेमाल कैसे करें। आपकी will power आपके सबकॉन्शियस माइंड की शक्ति को डेवलप करने के लिए सबसे ताकतवर हथियार का काम करती है। जीवन में कुछ भी हासिल करने के लिए अपने सबकॉन्शियस माइंड की पावर को डेवलप करना सबसे इम्पोर्टेंट काम है। डॉक्टर वॉटल्स कहते हैं कि अमीर होने के लिए आपको अपनी इच्छा शक्ति को किसी और पर इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं है। आपको अपनी इच्छा शक्ति का इस्तेमाल केवल खुद पर करने की ज़रूरत है। आप दूसरों को कंट्रोल करने के बजाय खुद के विचारों और भावनाओं को कंट्रोल करने की कोशिश करें। आप देख सकते हैं कि आप इस समय क्या सोच रहे हैं और क्या महसूस कर रहे हैं। उसके बाद आपको उन चीज़ों पर कंसंट्रेट करना है जो आप अपनी असल में ज़िंदगी में पाना चाहते हैं। जब आप यह जानते हैं कि आपको जीवन में क्या चाहिए तो आप उसे पाने के लिए अपनी will power का इस्तेमाल करते हैं। हमें इच्छा शक्ति का इस्तेमाल अपने सबकॉन्शियस माइंड में नए विचार डालने के लिए करना चाहिए। भावनाएं किसी भी चीज़ को अट्रैक्ट कर सकती हैं। धन और प्रॉस्पेरिटी की भावनाएं महसूस करने से धन और प्रॉस्पेरिटी आपके जीवन में आकर्षित होते हैं।
Chapter number ten, further use of the will, इच्छा शक्ति के अन्य उपयोग। डॉक्टर वॉटल्स कहते हैं कि गरीबी और इससे जुड़ी सारी चीज़ों के बारे में सोचना छोड़ दें। जब भी आप गरीब लोगों के बारे में सोचें या बोले तो इस तरह सोचें जैसे वे अमीर बनने की प्रोसेस में हों, जैसे उन पर तरस खाने की बजाय आप उन्हें बधाई दे रहे हों। अब ऐसा नहीं है कि आपके ऐसा सोचने से गरीबी कम हो जाएगी या अपराध खत्म हो जाएंगे, लेकिन गरीबी की सोच रखने से आपके अमीर बनने की प्रोसेस धीमी हो जाती है। उन पर अधिक सोच विचार करने से आपका कीमती समय बर्बाद होता है। इसके बजाय पूरी दुनिया के अमीर बनने में दिलचस्पी लें। आप खुद अमीर बनकर लोगों की मदद जितने असरदार ढंग से कर सकते हैं, उतनी किसी दूसरे तरीके से नहीं कर सकते। ध्यान रहे, यह तभी संभव है जब आप कॉम्पिटिटिव नहीं बल्कि क्रिएटिव तरीके से अमीर बने। आपको अपना माइंड हर उस चीज़ या इंसान के विरुद्ध बंद कर देना होगा जो आपके इरादे को हिला सकता है या आपकी धारणा को कमज़ोर बना सकता है। आपको केवल इस किताब में बताए गए नियमों और तरीकों को पालन करना है ताकि किसी दूसरी तरह की सोच या धारणाएं आपके अमीर बनने की राह में रुकावट न बने।